नमस्कार दोस्तों, Real Web में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन में फ़ोन बूस्टर एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो कि फ़ोन बूस्टर एप्लीकेशन क्या है और इस एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें, तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस सबसे पहले इसके लिए आपको करना क्या होगा, प्ले स्टोर में जाके सबसे पहले आपको सर्च करना है फ़ोन बूस्टर और ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में आ जाएगी। इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन में डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद अगर आप इस एप्लीकेशन के बारे में जानना चाहते हो डिटेल्स वगैरह, तो नीचे की साइड में आके अबाउट this app के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद इस एप्लीकेशन की पूरी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी। इसके अंदर क्या क्या फीचर मिलने वाले, कैसे यूज़ करना है, सब कुछ यहाँ पर आपको जो है देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद इस एप्लीकेशन के रिव्यूज़, रेटेड वगैरह आप चेक करना चाहते हो तो नीचे की साइड में आके आप चेक कर सकते हो। टूल्स के नीचे देखते हो फोर पॉइंट वन इसको स्टार मिले हुए हैं, टू टी रिव्यूज़ है, मतलब टू हंड्रेड टू थाउजेंड इसके रिव्यूज़ है, रेटेड थ्री प्लस है, टेन लाख प्लस इसकी जो है डाउनलोडिंग है, ठीक है ना। अब गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि ये एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है एक रैम बूस्टर एप्लीकेशन, एक क्लीनर एप्लीकेशन है, जो कि गाइस आप अपने फ़ोन के जंक फाइल को क्लियर कर सकते हो, जंक क्लियर कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर आप जो अपने फ़ोन को जो है स्कैन करके जिस भी एप्लीकेशन के अंदर जो है आ, कोई जंक फाइल वगैरह रहेगी वो क्लियर करेगी। साथ ही साथ सी पी यू कूलर, यहाँ पर अगर आपका टेम्परेचर यहाँ पर जो है मेंटेन नहीं किया तो मेंटेन करेगा, स्पीकर क्लीनर करेगा। साथ ही साथ यहाँ पर ये आप अपने फ़ोन को स्पीड अप भी करेगा, बूस्ट भी करेगा, ठीक है ना। तो कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर हम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। तो भाई जैसे ही एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद सबसे पहले आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर हम स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। स्टार्ट पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद ये एप्लीकेशन हमारे सामने इस तरह से जो है ओपन हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखते हो सबसे पहले स्कैनिंग यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगी। तो स्कैनिंग को यहाँ पर स्टार्ट कंप्लीट होने के बाद उसके बाद यहाँ पर आप जो इसे स्किप भी कर सकते हो। स्किप करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखते हो यहाँ पर एक मैनेजर का ऑप्शन है, एक बूस्टर का ऑप्शन है, एक मी वाला ऑप्शन है, ठीक है ना। तो यहाँ पर बूस्टर के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये सभी फीचर्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर फ़ोन क्लीनर के है, फ़ोन बूस्टर के है, ठीक है ना। तो टोटल ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद एक तो मैनेजर वाला ऑप्शन है, इसके अंदर जंक क्लीनर है, स्पीकर क्लीनर है, व्हाट्सअप क्लीनर है। यहाँ पर टोटली जो भी आपको क्लीन करना है इस तरह से आप जो वन बाय वन कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पर सभी फीचर्स मैं यूज़ करके आपको नहीं बताऊंगा, एक दो फीचर्स यूज़ करके बता देता हूँ, ठीक है ना। उसके बाद आप खुद ही यूज़ करके देख सकते हो। तो चलिए सबसे पहले ऊपर की साइड में जंक क्लीनर वाला ऑप्शन है, हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पर हम गॉट it पर क्लिक करेंगे। गॉट it पर जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद अलाउ पे क्लिक करेंगे। अलाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो जंक क्लीनर, यहाँ पर जो स्कैनिंग यहाँ पर जो है स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है ना। तो जो भी जंक फाइल रहेगी हमारे फ़ोन में यहाँ पर ही डिटेक्ट करेगा। उसके बाद यहाँ से हम जो इसे क्लीन कर पाएंगे, ठीक है ना। सबसे पहले यहाँ पर ये स्कैनिंग चलेगी, स्कैनिंग कंप्लीट होगी जब भी पूरे फ़ोन को स्कैन करेगा, जो भी एप्लीकेशन वगैरह सब कुछ, जो भी फोल्डर्स फाइल वगैरह सब कुछ रहेंगे, सब कुछ स्कैन करने के बाद जो भी जंक फाइल रहेगी हमारे सामने आ जाएगी। देखते हो टू पॉइंट नाइन जी बी है, तो यहाँ पर हम रिमूव पे क्लिक करके इसे यहाँ पर जो है क्लीन करेंगे, रिमूव करेंगे, ठीक है ना। तो जो भी रिमूव करेंगे सब कुछ यहाँ से एक झटके में यहाँ से जो है रिमूव हो जाएगा, ठीक है ना। देख सकते हो कांग्रेस लिखा हुआ आ रहा है, मतलब यहाँ से जो हमारी जंक फाइल है वो यहाँ पर रिमूव हो चुकी है, ठीक है ना। उसके बाद वन बाय वन इस तरह से आप सभी जितने भी फीचर सभी को क्लियर कर सकते हो। साथ ही साथ उसके बाद ये जो ऑप्शन है बीच वाला, इसके ऊपर क्लिक करके इसे जो आप ऑप्टिमाइज कर सकते हो, बूस्टिंग कर सकते हो, ठीक है ना। जैसे कि गाइस आपकी जो रैम रहेगी वो बूस्ट हो जाएगी, आपका फ़ोन जो रहेगा जो कंप्लीट तरीके से जो यहाँ पर स्कैन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो भी रैम बिजी रहेगी वो यहाँ पर जो आपके फ़ोन में फ्री हो जाएगी, ठीक है ना। और डायरेक्टली आपको आपके फ़ोन को ऑप्टिमाइज़ करना है तो ऑप्टिमाइज़ के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये भी जो है बूस्टिंग हो जाएगी, आपकी जो रैम रहेगी वो जो है यहाँ पर जो है बूस्ट हो जाएगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखते हो फिर से यहाँ पर ये सभी एप्लीकेशन जो यहाँ पर ऑप्टिमाइज़ हो रही है। उसके बाद यहाँ पर जो है जो भी रैम थी वो यहाँ पर जो है फ्री हो जाएगी, ठीक है ना। तो इस तरह से इन सभी फीचर को वन बाय वन आप जो है यूज़ कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पर मी वाला ऑप्शन है, इसके अंदर भी आपको जो है ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगी, कितना यहाँ पर आपको जो है प्रोटेक्ट यहाँ पर कितने दिन तक चलेगा, ठीक है ना जी, कितनी जंक फाइल है, कितना कुछ आपने जो है यहाँ पर क्लियर किया, सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह से गाइस आप अपने फ़ोन में booster phone phone booster application को यूज़ कर सकते हो। इस एप्लीकेशन की मदद से आप अपने फ़ोन को क्लीन कर सकते हो। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।